हम पहुचे हैं बाजगाओ लोगसभा छेतर के कौडी राम में जहां कॉंग्रेस की एहम बैठक चल रही है चुनाओ को लेकर किस तरह से रणीती त्यार होना इसको लेकर आप देख सकते हैं कि यह बैठक आपको यहां दिखाई दे रही है और बैठक को देखे संबोधित भी कर रहे हैं और यहां पर सने जहता गोत्म जी है वरिष्ट कांग्रेस कारे करता है और कोडी राम में जो इ재 बैठक चल रही है इसका रचा क्या कि पर पर बात करने के लिए हम लोगों से जान लेते हैं कि क्या एहम जो मुद्दे हैं जो चुनाओ है चुकी कमलेश पासवान चौथी बार भारती यंता पार्टी के टिकट पर यहां से चुनाओ लड़ रहा हैं लगातार तीन बार जीतते चले आया और अभी कॉंग्रेस ने सदल परसाथ जी कॉंग्रेस से लड़ा किस तरह आप लोग रणनीती तयार कर रहे हैं उनको जीताने के लिए क्या यहां पर बैठक का क्या उदेश नहीं हमारा बैठक का उदेश से तो दो बताएं हैं भीना हम लोग कि सबसे पहला उदेश से है कि जो हमारे कांग्रेस कमेटी क के जिला ध्यक्ष है अंब नियरणा पास्वान जी उनको हटाया जा और कि उनको हटाया जा अब्ही जिला ध्यक्ष然后 होद है जो है अभी तक हमारे गोरापूर जिले के अपनी कमेटी तक नहीं बना पाएं कमेटी तक नहीं बनाये हैं और केवल सारा फर्जी कागज दे करके और प्रदेस को गुम्राह करते हैं हम सारे कारेकरता जो हैं गोरकूर के यह चाहते हैं कि निमला पासवान जी को ततकाल उश्पद से हटा दिया जाए किसी दूसरे को यह किया जाए. दूसरा हमारा मुद्दा है कि यहां बांस गाउं, कांग्रेशी इसका बिरोध कर रहे हैं, इस गोरपुर्जी लेके, बिरोध हिया कर रहे है कि जो हमारा कारिकरता है, हमारे पार्टी का, जो पदादिकारी हमारे पार्टी में है उनको टिकट न दे करके एक दूसरे पार्टी से ला करके और उनको टिकट दिया गया और उनको टिकट दे करके लड़ाय जा रहा है जिससे सारे हमारे कांग्रेसी उदासीन है वह मतलब कारे करने के लिए तैयारी नहीं कर रहे हैं और हैं पदाधिकारी हैं संस्रत सभाब्स काउं कि यह अरक्षित है तो आश्य रहिट में ही दिमारे पदाधिकारी करता हैं जिनको टिकट दे कर के और हमारा परतै rouge करने के लिएज्य को यहां कर रहें तो क्या वज़ाए शर्दलपर साथ का विरोद आप लो गर तो हम लोग कांग्रेस पताधिकारी हैं हम पिछड़ा बार के जिलाद्ध्यक्ष महारा निया दो कि हमारे हके जाग्रेस की जो जिलाद्ध्यक्ष नीर्मला पासोन करती है रिशा चलत करती कि हम लोग इस बैठक में यही काम करते हैं कि किसी तरह पार्टी ने तरू तो इस समय लोग सबाब परत्यासी को भी बदला जाए और साथ साथ में निर्मला पासवान को भी यहां से जिलाद्यक पस से हटा के दूसरे को नियुत किया जाए आप लोग क्या वज़ा है आखिर स को टिकट मिले हुए अभी तक छेत्र में कोई रोनग नहीं कहीं कहीं आए गए नहीं तो उससे अच्छा हमारे पार्टी में खुद बहुत पुराने कार करता है जो बीसों पचीसों साल से जंडा रहा है उनको टिकट दिया जाए हम लोग साथ में अपना लगा कि चलेंगे किसे नाम चल ला था यहां से क्या नाम तो पहले कमल किमांडो का चलना था उसके बास तिने लता गोतम गय harvest दूसाच जी हैं वां से परतियासी हमारे पास Congress में सब्सक्राइब कांग्रेस में भी कुद के आएंगे कांग्रेस के जीतने भी पदादिकारी हैं वो क्या करेंगे तमाम जो बैठक है इसमें विरोध हो रहा है सदल परसाद का चुकि टिकट मिल चुका है लेकिन कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं इसा दावा है सब्सक्राइब कांग्रेस के बरिष्ट जनों का बैठक है बरिष्ट कांग्रेसियों का बैठक है यहां पर लोग अपने आपको उपेछित महसुस कर रहे हैं इसी के लेकर आहत है तो हम लोग अपना एक बैठक किये है कि आगे के रणनीत किस तरह से तैं किया जा हाई कमान को अपने दर्द को किस तरह से बया किया जा अपने दुख दर्द को कैसे पहुंचाया जा तो उसलिए हम लोग एक मिटिंग किये है कि पहला हमारा मांग पाटी हाई कमान से यही ह कि जिला ध्यच को हटा है जाता काल प्रभाव से जो कि वह चार सालों से लगातार है वह कारकरता एक तम उपच्छित हो गए हैं और यहां तक कि पदाधिकारी जो लोग है वह भी सोसण किसी कार हो रहे हैं किसका नाम चल नाम से कंबले स़ाह से सदल परसाद तकर नहीं देपा रहे हैं कितनी तमदारी दिखा डीए है जो उसके पास ठेल्टी हों पबलिक शिट्टी हो बमधता भान्तों सटेट की रह. राजनीत को राजनीतों और यह बड़ी अंतर तो वह मंत्री बहुत सारे मंत्री लोग है इसे मंत्री रहने से नहीं होता है पब्लिक सिटी में पब्लिक में आपकी जन की राजनीत किने के हैं सदल जी जो राजनीत के हैं वो ओट कैडर की राजनीत के बसपा की राजनीत के हैं उसमें वोट बैंक होता है पैसे की राजनीत कि और यहां जो है कि हमारे कांग्रेश को किसी कांग्रेस का नाम चलना था आप लोग किसको चाहिए यहां देखिए अभी लड़ाई में जो थे पहले नंबर पे तो कांग्रेस से कमांडो कमल किसोर जी थे गया जी थे इंजिनियर जैराम परसाद थे हमारे दुदास जी थे प्रोफेसर राम नरस चौधरी जी है ऐसे बहुत सिच्छित सिच्छित लोग हैं डियोटेड हैं जो पचीस सालों से पाइटी का जंडा धो रहे हैं आप बताई आप क्या लग रहा है कि सदल परसाद लग रहा कुछ चूख हुई शीर्ष नेत्रत से चुनाव करने में पहले बसपा में थे और कॉंग्रेस से चुना इसनाते कि सीर्ष नेत्रत को जिन लोगों ने जिनकी जिम्मेधारी यहां दी गई थी उमेदवार चेयन की उन लोगों ने सीर्ष कुनेत्रत को गुमराह करके ऐसे वेक क्यों टिकेट दिलाया है कि जो कि भारतियर जंता पार्टी को शिकस्त नहीं दे सकता और हम लोग चाहते हैं कि इंडिया गडबंधन यहां से चुनाओ जीते और उस जीत के क्रम में हम लोग आज यह बैठक किये हैं कि इंडिया गडबंधन की जीत के लिए जीस उम्यद्वार का होना जरूरी है वो खाटी कांग्रेशी होना चाहिए उचाहे प्रदेश अस्तर का नेता हो दलित या राष्टी अस्तर का दलित नेता हो या हमारा गोरक कुर जनपत का स्थानी खाटी कांग्रेसी हो उसे टिकट दिया जाए तो वह चुनाव जीत करके आ जाएगा आप काफी वरिष्ट लेता है आप बताइए क्या लगता है जो प्रत्यासी है उसके चुनाव में कुछ कमी रह गई और क्या गया देखे एक दो महिना हो गया प्रत्यासी को आए हुए आप लोग भी देख रहे हैं मीडिया वाले भी देख रहे हैं हमारे बासगाव की जनता देख रहे हैं मेरा संगठन भी देख रहा है मतलब जब तक संगठन के लोगों को लेकि नहीं चल पाएंगे और यह पहचानते भी नहीं है जुमा जुमा इनको हुआ है दस दिन तो कहां से पहचानेंगे तो हमसके यह है कि हमारे जो हमारे शुष्ट नेतितों है हमारे पहुचाने का कश्ट कि मतलब किपका किया हमारा बास गाउं राजपाल हमारे पडूस वाले नहीं पहुचा पाए लेकिन हमारा बास गाउं की जनता राजपाल तक पहुचाई है आपको क्या लगता है सदल परसाद सही प्रत्यासी नहीं है उनको बदलना चाहिए दो एज जिलाध्यचपत् की जीमेदारी देधी जिसके बसका उसके पदाधिकारी उसके कमटी तक में नहीं है उसके साथ नहीं है are नेost realism से बार-बार जो तक हम लोग जा सकते हैं उनसे यह कहा गया कि जिलाध्य के कारेकलाब से उनको उगत कराए गया किन्तु उस पर भी ने अपना ध्याना कृष्ण लोगों ने आपने अपना प्रस्ताव किया था अब आगे विरोध हो रहा है सही मानते हैं विरोध हो रहा है पहले आप एक ऐसी जिलाध्दच है उसको कहती है एक दली संबाद हम लोग यहां करवाये थे वह कहीं दो ब्रामणों का फोटो लगा था कई भवनन के फोटो हटा दीजिए पहली गलती तो जिलाद्य चिक जिमेदार बेट को यह सब्द का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और वह पैसा लेकर के कमेटी बनाई ह है चुनाओ के समय कमेटी कोई नहीं बनती है वह तत्यकाल सिर्च नेतित्त जो दिया है मनजूर है लेकिन हमारे कांग्रेश के जो सीनियर थे रातों दिन चलते हैं कांग्रेश के लिए उनको टिकर देना चाहिए सदल प्रसाद या फिर कोई और सदल प्रसाद अगर नेति कमेटी के उपाध्यच महेंदराज मिष्रा उनके उसमें कारेकरम में जाते है और उनको समान भाना ही दिया जाता है किसी अन्ने कारेकरता को मंच के बैटाया जाता है ऐसे प्रत्यासी को ढूंड रहे हैं जो कदम से कदम मिला कर चले और यहां का खाटी कारे करता हो एक बहुत वरिष्ट कांग्रेसी यहां पर हैं सर यह बताई आप लोग को क्या लगता है सदल प्रसाद सही कैंडिडेट हैं यहां के लिए वांसगाओं के लिए आप फिर कांग्रेस से ही नहीं है इसलिए सही का कोई बतलबा नहीं है कांग्रेस पार्टी से अगर होते जो जुड़े हुए उनको कांग्रेसी कल्चर का ज्यान होता उनको कांग्रेसी कल्चर का ज्यान नहीं है वो बसपास से आये हैं जहां लूट खसोट का राज्य था उसी पार्ट देखे सबसे बड़ी चीज है कि पहला मुझ्दा हमारा जो हमारे जिले की अध्यक्ष महोद्या है नेभला पासवान अब लमप परदेश नतित्र या केंद्री नतित्र जो है उनको हटा दे उनके जगगापर किसी को लाए। यह पहला मुझ्दा है। दूसरा मुद्धा यह है कि सदल प्रसाद को हटाने और नहीं हटाने की बात नहीं है हमारे किसी भी कांग्रेश कल्चर जो भी है जो संस्कृती है इसमें से जो लोग हमेशा मजबूती से योगदान दिया है कांग्रेश पार्टी को मजबूती के लिए उन में से चाहे वो गया प्रसादी हो चाहे जया नान दुसाद हो कोई भी हमारे पार्टी का जो संगटन का मजबूत कड़ी है कि चाल Hmm कमान्डो कमल zas będziemy चल्दा है और हमारी यंपीं नहीं हैं अगर उनको दिया जाता है तभी हमारे तदप से पोड़नें द हां कमानडोוס के हमाने द्यारी है नोगने सब्सक्रांत प्रसाध अगर उनको सब्सक्क्राइए पर पर सब्सक्राइए कांग्रेसी नहीं है इसलिए उनका यहां पर विरोधोरा लोग चाहते हैं कि कमांडो कमल किशोर को यहां से प्रताशी बनाए जाए अगा आगा एबी पी गंगा खबर आपकी जबाब की